चतरपुर जिले के गढ़ा ग्राम में स्थित बागेश्वर धाम सिध्ध पीठ के रूप में देशभर में ख्याती पा रहा है बागेश्वर धाम के पीठा धीजवर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री देश विदेश में अपने दिवे दर्बार के चलते अकसर सुर्ख्यां बटोते हैं उनके दर्शन करने के लिए आमभक्तों के साथ ही कई वीवी आईपी भी बागेश्वर धाम पहुंसती हैं हाल ही में मधिप्रदेश सरकार के दो मंत्रियों ने बागेश्वर धाम पहुंच कर बाबा से मुलाकात की और उनका अशिर्वाद लिया मंगलवार देररात मधिप्रदेश के संस्कृती परेटन और धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व राज्य मंत्री धर्मिंद्र लोधी वन एवं पर्यावनन राज्य मंत्री दिले पहिरबार राजनगर विधाय करविंद पटेरिया बागेश्वर धाम पहुंचे बागेश्वर धाम सरकार से मुलाकात के बाद संस्कृती मंत्री ने आने वाले दिरों में बागेश्वर धाम को तीर्थ थस्थल गोशित करने की बाद कही बड़ी ही प्रसंदता का विसाय है कि महराजी से मुलाकात भी हुई उनने आसीरवाद भी दिया और भागेश्वर धाम पर आकर बहुत अच्छा लगा और आने वाले समय में प्रयास करके भागेश्वर धाम को तीत छेत्र गोसित किया जा है महराजी की इक्षा है निश्चे दुरूप से संस्कती मंत्राला धर्मस्ट भाग है तो त्रयास करके इस काम को पूला करवाएंगे रक्षा मंद्री जी आने वाले हैं यहां पर एक तारिक क्यों क्या कहना चाहेंगे लागेश्वर धाम का दर्वार है हर को यह आना चाहता है लेना चाहता है निश्चे दुरूप से रक्षा मंद्री जी आ रहे हैं तो यह बहुत बढ़ी बात है अच्छी बात है पहली बार आये हैं कैसा लगा गुरुजी से मुलाकात तो तीन-चार वार हुई है बागेश्वर धाम पर पहली बार आना हुगा है वास्तों में गु प्रयास करके इसको करवाएंगे वहीं वनिवं पर्यावरन मंत्री दिली पहिरवार ने कहा कि जो कन्या विवा आयोजन हो रहा है उसमें प्रशासन की तरफ से जो भी सहयोग हो सकेगा वह किया जाएगा मंत्री धर्विंद्र लोधी ने कहा कि बागेश्वर धामाकर अच् सब्सक्राइब करने विवाएंगे जाते हैं वह 119 विवाव महराज जी के द्वारा किये जा रहा है और आज मैंनों से मार्दर्शन लिया कि हम लोग के प्रकार से इस कारिकरम के आयोजन में सहयोग कर सकते हैं तो निच्छे तुरूप से हम बंदेल खंड के लिए सब्सक्राइब करने वाली महा शिवरात्री पर बागेश्वर धाम में 159 निर्धन कन्याओ का विवास अमारो आयोजित किया जा रहा है इस दोरान बागेश्वर धाम के पीठा धीश और मंत्री विधायक ने कारिकरम को लेकर भी चर्चकी